नमस्कार दोस्तों, fitter गुरुजी में आपका स्वागत है। आज हम फिटर थ्योरी प्रथम वर्ष के पार्ट आठ के अंदर उष्मा उपचार से संबंधित महत्वपूर्ण 25 प्रश्न सॉल्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वह बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, जब कार्बन स्टील को उच्च क्रांतिक बिंदु से ऊपर गर्म किया जाता है और तुरंत ठंडा कर दिया जाता है तो स्टील के किस गुण में वृद्धि होती है? आरआरबी पटना में पूछा क्वेश्चन है कि जब कार्बन स्टील है जो उसको उच्च क्रांतिक बिंदु मतलब हाई क्रिटिकल टेम्परेचर, उच्च क्रांतिक बिंदु से ऊपर गर्म किया जाता है, उससे ऊपर गर्म कर दिया जाता है और फिर उसे क्विंचिंग तुरंत ठंडा किया जाता है, तो स्टील के किस गुण में वृद्धि होगी? तो स्टील के जो गुणों में वृद्धि होती है वो दो चीज़ के ऊपर निर्भर करती है, एक तो उसके हीटिंग टेम्परेचर के ऊपर और एक उसके क्विंचिंग के ऊपर। तो यहाँ पर बताया है कि जो हीटिंग है वो उच्च क्रांतिक बिंदु से ऊपर की हुई है और जो क्विंचिंग है वो तुरंत ठंडा किया हुआ है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास कठोरता, बी है आघातवर्धनता, सी है तन्यता, डी है प्रत्यास्था। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कठोरता। अगर कोई भी कार्बन स्टील को उच्च क्रांतिक बिंदु से ऊपर गर्म किया जाए, वह तुरंत ठंडा कर दिया जाए तो उसमें कठोरता का गुण उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, धातु की कठोरता मापने की कौन सी विधियां प्रचलित है? जो धातु है उसकी कठोरता मापने के लिए कौन कौन सी विधियां प्रचलित है? इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। फर्स्ट है ब्रिनेल विधि, बी है रॉकवेल विधि, सी है विक्सन विधि, डी है उपरोक्त सभी। तो धातु की ये सभी विधियां प्रचलित हैं कठोरता मापने के लिए, इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, गैल्वेनाइजिंग में लोहे पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? जो गैल्वेनाइजिंग होती है उस क्रिया के अंदर लोहे के ऊपर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास जस्ते की, पीतल की, तांबे की, उपरोक्त सभी। तो गैल्वेनाइजिंग के समय जस्ते की, जिंक की परत लोहे के ऊपर चढ़ाई जाती है, फिर वह गैल्वेनाइजिंग कहलाती है, जिसे जीआई सीट या जीआई पाइप भी बोला जाता है। अगर सीट के ऊपर चढ़ाई है तो वो जीआई सीट हो जाएगी, अगर पाइप के ऊपर चढ़ाया है तो जीआई पाइप कहलाएगा वो। नेक्स्ट है, धातु पार्टों पर निकल क्रोमियम की परत क्यों चढ़ाई जाती है? जो धातु के पार्ट होते हैं उनके ऊपर निकल क्रोमियम की परत क्यों चढ़ाई जाती है? इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने पूछा हुआ क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन है जंग से बचाने को, पॉलिश में सुंदरता लाने को, सी है गर्मी से बचाने को, डी है उपरोक्त सभी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी राइट आंसर हो जाएगा हमारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टफनेस बढ़ाने वह ब्रिटलनेस को कम करने की क्रिया को क्या कहते हैं? आरआरबी चंडीगढ़ में पूछा हुआ क्वेश्चन है। टफनेस, चिम्मड़पन को तो हमें हिंदी में बोलते हैं, टफनेस को चिम्मड़पन को बढ़ाना है, वह ब्रिटलनेस को कम करना है, भंगुरता, ब्रिटलनेस को हिंदी में बोल देंगे भंगुरता। अगर कोई धातु है उसकी टफनेस चिम्मड़पन को बढ़ाना हमें तथा भंगुरता को कम करना है तो उस क्रिया का क्या नाम होगा? फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास हार्डिंग, बी है टेम्परिंग, सी है नॉर्मलाइजिंग, डी है एनिलिंग। तो हम ऊष्मा उपचार की कौन सी क्रिया करेंगे अगर हमें टफनेस बढ़ाना है तथा ब्रिटलनेस को कम करना है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा टेम्परिंग, जो हार्डिंग के बाद की जाती है। ओके, टेम्परिंग है जो हार्डिंग के बाद की जाती है, जिसमें टफनेस बढ़ाया जाता है तथा ब्रिटलनेस को कम कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोहे को मृद बनाने के लिए किस तापोत्सर विधि का आवश्यकता होगी? आरआरबी चंडीगढ़ 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर कोई लोहे का टुकड़ा उसे मृद बनाना है, थोड़ा मुलायम बनाना है, तो ऊष्मा उपचार तापोत्सर की कौन सी विधि की आवश्यकता होगी? फर्स्ट ऑप्शन है नॉर्मलाइजिंग, बी है एनिलिंग, सी है टेम्परिंग, डी है हार्डिंग। अगर हमें लोहे को नरम वह तन्य मुलायम बनाना है तो हम एनिलिंग विधि का प्रयोग करेंगे। बी आंसर हमारा राइट हो जाएगा, एनिलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग मशीन के इंडिकेटर का कोण कितने डिग्री का होता है? SAIL बोकारो स्टील प्लांट 2016 में पूछा हुआ वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। जो रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग मशीन होती है जिसके द्वारा धातु की कठोरता चेक की जाती है, उसके इंडिकेटर का कोण कितने डिग्री का होता है? 90 डिग्री का, 60 डिग्री का, 120 डिग्री का, 130 डिग्री का। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 120 डिग्री का। रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग मशीन का कोण होता है 120 डिग्री का। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग मशीन का जो इंडिकेटर है स्टाइलिश, वो किसका बना होता है? तो वो डायमंड का बना होता है। ओके, याद रखना है किसका बना होता है, डायमंड का बना होता है। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं जो गत वर्षों में एग्जाम में पूछे हुए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जिस तापमान बिंदु पर स्टील को गर्म करने से परिवर्तन शुरू होते हैं उसे क्या कहा जाता है? जो टेम्परेचर जो है, कौन सा टेम्परेचर है जिस पर किसी धातु को गर्म करने पर उसके यांत्रिक गुणों में परिवर्तन होना स्टार्ट हो जाता है? ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन है ऊष्मा शोषण बिंदु, निम्न क्रांतिक बिंदु, उच्च क्रांतिक बिंदु, डी है पुनरुषण बिंदु। तो आपको याद रखना है दो बिंदु होते हैं, एक तो निम्न क्रांतिक बिंदु और एक होता है उच्च क्रांतिक बिंदु।
Lower critical temperature, higher critical temperature. Okay, तो स्टील को गर्म करने से परिवर्तन शुरू होते हैं, तो शुरू होते हैं निम्न क्रांतिक बिंदु के ऊपर। याद रखना हमें कि जो परिवर्तन धातु के अंदर शुरू होते हैं वो निम्न क्रांतिक बिंदु के ऊपर शुरू होते हैं तथा उच्च क्रांतिक बिंदु के ऊपर परिवर्तन होना बंद हो जाते हैं तथा पूर्ण परिवर्तन हो जाते हैं। और निम्न क्रांतिक बिंदु होता है 723 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, निम्न क्रांतिक बिंदु कितना होता है? 723 डिग्री सेंटीग्रेड। और उच्च क्रांतिक बिंदु है वह धातु में कार्बन की प्रतिशत मात्रा के अनुसार बदलता रहता है हमेशा, वो कभी एक स्थायी नहीं रहता, हमेशा बदलता रहता है, लेकिन एक सामान्य रखा हुआ है 825 degree centigrade. Okay, next question है, आस टेम्परिंग एक प्रक्रिया है। आस टेम्परिंग किसकी प्रक्रिया है? टेम्परिंग की, हार्डिंग की, एनेलिंग की, नॉर्मलाइजिंग की। तो आस टेम्परिंग हमारी प्रक्रिया है हार्डिंग की। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, DMRC में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। आज टेम्परिंग, तो राइट बच्चे टेम्परिंग कर देते हैं, लेकिन इसका राइट आंसर होगा हार्डिंग, सख्तकरण, कठोरीकरण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, टेम्परिंग का क्या उद्देश्य है? जो टेम्परिंग क्रिया है उसका क्या उद्देश्य है, टेम्परिंग क्यों की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है आंतरिक तनाव को कम करना, बी है कठोरता को बढ़ाना, सी है इस्पात को नरम करना, डी है भंगुरता को बढ़ाना। DMRC मेंटेनर पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो फर्स्ट ऑप्शन है आंतरिक तनाव को कम करना, कठोरता को बढ़ाना, इस्पात को नरम करना, भंगुरता को बढ़ाना। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंतरिक तनाव को कम करना। तो आंतरिक तनाव को कम करने के लिए हम टेम्परिंग करते हैं, जो हार्डिंग कठोरीकरण के बाद की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्डिंग करने के उपरांत धातु खाली स्थान हो जाती है। अगर कोई धातु की हम हार्डिंग कर देते हैं तो उसके बाद धातु कैसी हो जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है मेलिएबल हो जाती है, भंगुर हो जाती है, चिमड़ मजबूत हो जाती है या तन्य हो जाती है। हार्डिंग करने के बाद धातु हमेशा भंगुर हो जाती है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, भंगुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेम्परिंग का क्या उद्देश्य है? जो टेम्परिंग की जाती है वो क्यों की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है तन्यता को कम करना, कठोरता को बढ़ाना, कड़ेपन को कम करना, कड़ेपन को बढ़ाना। तो टेम्परिंग हार्डिंग के बाद की जाती है। जब हार्डिंग करते हैं तो हम धातु कठोर तो हो जाती है लेकिन उसके साथ भंगुरता का गुण आ जाता है, तो उस टेम्परिंग से भंगुरता को कम कर दिया जाता है तथा धातु को कड़ापन को बढ़ा दिया जाता है। तो हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कड़ेपन को बढ़ाना। नोएडा मेट्रो में पूछा हुआ क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यकरण का उद्देश्य खाली स्थान है। जो उष्मा उपचार की क्रिया है सामान्यकरण, वो क्यों की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है पदार्थ को मृद बनाना, चरमलता बढ़ाना, सी है संरचना का परिष्करण, डी है पृष्ठ का कठोरता। ISRO में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो सामान्यकरण है जिसको इंग्लिश में नॉर्मलाइजेशन बोलते हैं, नॉर्मलाइजिंग, उसका मुख्य कारण है संरचना का परिष्करण, परिशुद्ध दाने की संरचना। जो दाने की संरचना होती है उसकी परिशुद्धता कहना संरचना का परिष्करण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्टेम्परिंग एक खाली स्थान पद्धति है। जो मार्टेम्परिंग एक खाली स्थान किसकी पद्धति है? नॉर्मलाइजिंग की, टेम्परिंग की, एनिलिंग की, हार्डिंग की। दो क्वेश्चन है एक जैसे, जैसे एक तो पहले आया था आर्ट टेम्परिंग और एक मार्टेम्परिंग, तो ये भी हार्डिंग की प्रक्रिया है। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कार्य की वजह से उत्पन्न आंतरिक दोष या तनाव को दूर करने की प्रक्रिया को निम्नलिखित में से किस शब्द द्वारा व्यक्त किया जाता है? DMRC मेंटेनर 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि कोई कार्य की वजह से कोई धातु के अंदर आंतरिक दोष या तनाव उत्पन्न हो जाते हैं, उनको दूर करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फर्स्ट ऑप्शन है सामान्यकरण, एनिलिंग, दृढ़ीकरण, मृदकरण। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा नॉर्मलाइजिंग। सामान्यकरण के द्वारा हम उसके आंतरिक दोषों को दूर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात की यांत्रिक सामर्थ्यता बढ़ाने के लिए कौन सा हीट ट्रीटमेंट किया जाता है? इस्पात की यांत्रिक आंतरिक जो उसकी सामर्थ्यता है उसको बढ़ाने के लिए कौन सा उष्मा उपचार का प्रोसेस किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा नॉर्मलाइजिंग। नॉर्मलाइजिंग के द्वारा हम उसकी सामर्थ्यता को बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनिलिंग का मुख्य उद्देश्य है। जो एनिलिंग प्रोसेस है उष्मा उपचार का, उसका मेन पर्पज क्या है, क्यों की जाती है एनिलिंग? तो फर्स्ट ऑप्शन है विरूपण को दूर करना, मशीनीकरण में सुधार करना, कड़ेपन को बढ़ाना, कठोरता को बढ़ाना। तो एनिलिंग का मुख्य उद्देश्य है मशीनीकरण में सुधार करना। मशीनिंग कर का सुधार करने से तन्यता का गुण भी उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट है, एनिलिंग में शीतलन खाली स्थान किया जाता है। जो एनिलिंग प्रोसेस है उसमें शीतलन क्विंचिंग कैसे की जाती है? बहुत शीघ्र करी जाती है, शीघ्र करी जाती है, बहुत धीरे की जाती है, हवा में की जाती है। इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2016-17 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो एनिलिंग के अंदर हमारी जो क्विंचिंग की दर है, कूलिंग शीतलन की दर है, वह बहुत धीरे की जाती है, जिसके उसके अंदर तन्यता का गुण विकसित हो जाता है तथा मशीनीकरण का गुण आ जाता है।
नेक्स्ट है, एनीलिंग की प्रक्रिया के कारण कौन सी विशेषता कम हो जाती है? एनीलिंग करने से धातु के अंदर कौन सी विशेषता कम हो जाती है? कड़ापन, प्रतिबल एवं कठोरता, कठोरता, प्रतिबल। नोएडा मेट्रो में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो एनीलिंग के द्वारा हम प्रतिबल व कठोरता को कम कर सकते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पूर्व तापानुशीतलन एनीलिंग का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? जो एनीलिंग है उसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है, मेन पर्पज क्या है एनीलिंग करने का? फर्स्ट ऑप्शन है कड़ापन तथा यील्ड बिंदु को बढ़ाना, तन्यता तथा मशीनिंग योग्यता को बढ़ाना, तन्यता को कम करना, सतह परिष्करण को बढ़ाना। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, एलएमआरसी में पूछा हुआ है लखनऊ मेट्रो में। तो एनीलिंग का मेन पर्पज क्या है कि तन्यता को बढ़ाती है एनीलिंग तथा मशीनिंग योग्यता को बढ़ाना, मशीनिंग योग्यता को सुधारती है। तो हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, तन्यता तथा मशीनिंग योग्यता को बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढलवा लोहा खाली स्थान का उदाहरण है। जो ढलवा लोहा है जिसे इंग्लिश में कास्ट आयरन बोलते हैं, वो किसका उदाहरण है? ISRO टेक्नीशियन 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तन्य पदार्थ का, भंगुर पदार्थ का, उच्च बल पदार्थ का, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ढलवा लोहा है जो हमारा, वो भंगुर पदार्थ का उदाहरण है। ये ब्रिटल होता है, ढलवा लोहा भंगुर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें उपचार का मुख्य उद्देश्य क्या है? जो उष्मा उपचार है, हीट ट्रीटमेंट बोलते हैं जिसे इंग्लिश में, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, क्यों की जाती है उष्मा उपचार? DMRC मेंटेनर 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन है भंगुरता को बढ़ाना, बी है इस्पात को नरम करना, सी है कठोरता को बढ़ाना, डी है इस्पात के यांत्रिक गुणों में सुधार करना। तो उष्मा उपचार का मेन पर्पज है इस्पात के यांत्रिक गुणों में सुधार करना। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, इस्पात के यांत्रिक गुणों में सुधार करना। नेक्स्ट है, नॉर्मलाइजिंग का मुख्य उद्देश्य क्या है? नॉर्मलीकरण जिसे सामान्यकरण या नॉर्मलाइजिंग बोल सकते हैं हम, उसका मेन पर्पज क्या है? धातु के पार्ट को नरम करना, मशीनिंग योग्यता को बढ़ाना, ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करना, उपयुक्त सभी। तो जो नॉर्मलाइजिंग है हमारी सामान्यकरण है, उसका मेन पर्पज है ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करना, जिसके कारण उसके आंतरिक दोषों को दूर किया जा सके। इस प्रकार हमारे 25 क्वेश्चन पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।